Hello friends, welcome back to mansistudychannel। दोस्तों आज है 15 अक्टूबर 2024 और 15 अक्टूबर 2024 से रिलेटेड Current Affairs के जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं आज की क्लास में सारे क्वेश्चन को कवर करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट भी मैं आपको बताऊंगी, तो आप लोग पूरा क्लास बहुत ध्यान से देखिएगा। और दोस्तों ये क्लास आपकी मॉर्निंग सुबह सेवन ए एम पे डेली लाइव आती है। आप सभी लोग सुबह सात बजे इस क्लास के लिए तैयार रहा करिए, इससे आपकी तैयारी Current Affairs में बेहतर होने वाली है और आगे आने वाले सभी एग्जाम में आप लोग Current Affairs से रिलेटेड जितने भी टाइप के क्वेश्चन एग्जाम हॉल में पूछे जाते हैं आप उन सभी टाइप के क्वेश्चन का आंसर बहुत ईजिली दे पाएंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं। आज का पहला क्वेश्चन लिखा है, 2024 के हरियाणा विधानसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी भाजपा ने कितनी सीटें जीती हैं? How many seats have been won by the Bharatiya Janata Party BJP in the 2024 Haryana legislative election? First option है 37, सेकंड ऑप्शन है 48, थर्ड ऑप्शन है 51 या फोर्थ ऑप्शन है 40। बताइएगा दोस्तों 2024 के हरियाणा विधानसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी ने कितनी सीटें जीती हैं? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा ऑप्शन नंबर बी 48। चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। हरियाणा में भारतीय जनता पार्टी भाजपा लगातार तीसरी बार ऐतिहासिक जीत के साथ सत्ता में लौटी है। केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर में नेशनल कॉन्फ्रेंस के नेतृत्व वाले गठबंधन ने सरकार बनाने के लिए बहुमत हासिल कर लिया है। 2019 में राज्य से केंद्र शासित प्रदेश में दर्जा बदलने के बाद पहली बार जम्मू और कश्मीर में एक नई विधानसभा के गठन के लिए चुनाव हुआ। भाजपा को 48 सीटें मिली, जबकि मुख्य विपक्षी दल कांग्रेस को 37 सीटें मिली। भारतीय लोक दल को 2 सीटें मिली, जबकि निर्दलीय को 3 सीटें मिली। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, अक्टूबर 2024 में केंद्र सरकार ने राज्य सरकारों को नवासी हजार छियासी दशमलव पाँच जीरो करोड़ के सामान्य मासिक हस्तांतरण के मुकाबले रुपए एक लाख अठहत्तर हजार एक सौ तिहत्तर से अधिक का कर हस्तांतरण जारी किया। किस राज्य को इकतीस हजार नौ सौ बासठ करोड़ रुपए का सबसे बड़ा कर हस्तांतरण प्राप्त हुआ है? In October 2024, the central government released Tax devolution of over rate one lakh seventy eight thousand one hundred seventy three to the state governments as against the normal monthly devolution of eighty nine thousand eighty six point five zero crore. Which state has received the largest chunks of tax devolution of 31,962 crore rupees? First option है उत्तर प्रदेश, सेकेंड ऑप्शन है महाराष्ट्र, थर्ड ऑप्शन है बिहार, फोर्थ ऑप्शन है मध्य प्रदेश। जल्दी से बताइएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा option number A Uttar Pradesh. चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। केंद्र सरकार ने राज्य सरकार को एक लाख अठहत्तर हजार एक सौ तिहत्तर करोड़ से अधिक का कर हस्तांतरण किया है, जबकि सामान्य मासिक हस्तांतरण रुपए नवासी हजार छियासी दशमलव पाँच जीरो करोड़ रुपए होता है। इसमें अक्टूबर 2024 में दे नियमित किस्त के अतिरिक्त एक अग्रिम किस्त भी शामिल है। वित्त मंत्रालय के अनुसार आगामी त्योहारी सीजन को देखते हुए तथा राज्यों को पूंजीकृत व्यय में तेजी लाने तथा उनके विकास एवं कल्याण संबंधी व्यय के वित्त पोषण में सक्षम बनाने के लिए अग्रिम किस्त जारी की गई है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, अक्टूबर 2024 में सरकार ने देश में विभिन्न स्थानों पर कितने नए ईएसआईसी मेडिकल कॉलेजों की स्थापना की घोषणा की है? In October 2024, the government announced the establishment of new ESIC medical college at various locations in the country. First option है 5, सेकंड ऑप्शन है 8, थर्ड ऑप्शन है 10, फोर्थ ऑप्शन है 15। जल्दी से बताइएगा दोस्तों, अक्टूबर 2024 में सरकार ने देश में विभिन्न स्थानों पर कितने नए ईएसआईसी मेडिकल कॉलेजों की स्थापना की घोषणा की है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा ऑप्शन नंबर सी 10। चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं।
सरकार 10 नए ईएसआईसी मेडिकल कॉलेज स्थापित करेगी और ईएसआई निगम के सदस्यों के लिए बेरोजगारी भत्ता योजना को जून 2026 तक बढ़ाएगी। श्रम एवं रोजगार मंत्री मनसुख मंडाविया ने यहां ईएसआई निगम की बैठक में ईएसआईसी के बुनियादी ढांचे और चिकित्सा सुविधाओं को और मजबूत करने के लिए कई महत्वपूर्ण निर्णयों की घोषणा की। देश के विभिन्न स्थानों पर 10 नए ईएसआईसी मेडिकल कॉलेजों की स्थापना हुई। यह निर्णय प्रधानमंत्री द्वारा स्वतंत्रता दिवस के भाषण के दौरान अगले पाँच वर्षों में पचहत्तर हजार नई मेडिकल सीटें बनाने की घोषणा का समर्थन करेगा। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, राजनयिक संजीव कुमार सिंगला को किस देश में भारत का अगला राजदूत नियुक्त किया गया है? Diplomat Sanjeev Kumar Singla has been appointed as India's next ambassador to which country? First option है यूएसए, सेकंड ऑप्शन है रसिया, थर्ड ऑप्शन है फ्रांस, फोर्थ ऑप्शन है जापान। बताइएगा दोस्तों, राजनयिक संजीव कुमार सिंगला को किस देश में भारत का अगला राजदूत नियुक्त किया गया है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा ऑप्शन नंबर सी, फ्रांस देश का। चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। राजनयिक संजीव कुमार सिंगला को फ्रांस में भारत का अगला राजदूत नियुक्त किया गया है। उन्नीस सौ सत्तानवे बैच में भारतीय विदेश सेवा अधिकारी सिंगला वर्तमान में इजराइल में भारत के राजदूत के रूप में कार्यरत हैं। इजराइल के प्रति भारत की विदेश नीति को आकार देने में उनके योगदान को महत्वपूर्ण बताया गया है। सिंगला ने संवेदनशील मामलों, विशेषकर जटिल इजराइल फिलिस्तीन संघर्ष को सावधानी और कूटनीति के साथ संभाला। इन मुद्दों पर उनके सावधानी पूर्वक दृष्टिकोण ने यह सुनिश्चित किया कि भारत ने अस्थिर समय के दौरान क्षेत्र में संतुलित संबंध बनाए रखे। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, 1 अगस्त 2025 से नेस्ले नेस्ले इंडिया के प्रबंध निर्देशक एमडी के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? Who has been appointed as managing director MD of Nestle India effective August 1 2025? First option है प्रशांत कुमार को, सेकंड ऑप्शन है शरद कुमार को, थर्ड ऑप्शन है आरती सरीन को, फोर्थ ऑप्शन है मनीष तिवारी को।
बताइएगा फ्रेंड्स, 1 अगस्त 2025 से नेस्ले इंडिया के प्रबंध निर्देशक एमडी के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा option number D, Manish Tiwari ji को। चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। अमेजन इंडिया के पूर्व प्रमुख मनीष तिवारी को नेस्ले इंडिया लिमिटेड का प्रबंध निर्देशक नियुक्त किया गया है। उनका कार्यकाल 1 अगस्त 2025 से शुरू होगा, जो कंपनी के वर्तमान अध्यक्ष और प्रबंध निर्देशक सुरेश नारायण की सेवानिवृत्ति के बाद होगा, जो 31 जुलाई 2025 को पद छोड़ देंगे। यह परिवर्तन ऐसे समय में हो रहा है जब वर्तमान अध्यक्ष और प्रबंध निर्देशक सुरेश नारायण नेस्ले समूह में 26 वर्ष के कार्यकाल के बाद सेवानिवृत्त होने की तैयारी कर रहे हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, कैस सैयद को दूसरी बार ट्यूनीसिया का राष्ट्रपति चुना गया है। ट्यूनीसिया के राष्ट्रपति का कार्यकाल कितना होता है? Kais Saied has been re-elected as the president of Tunisia for the second time. What is the term of the president of Tunisia? First option है 3 ईयर, सेकेंड ऑप्शन है 4 ईयर, थर्ड ऑप्शन है 5 ईयर या फोर्थ ऑप्शन है 6 ईयर। बताइएगा दोस्तों, कैस सैयद को दूसरी बार ट्यूनीसिया का राष्ट्रपति चुना गया है। ट्यूनीसिया के राष्ट्रपति का कार्यकाल कितना होता है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा option number C, 5 year. चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट पढ़ते हैं। ट्यूनीसिया के राष्ट्रपति कैस सैयद को 5 वर्ष के कार्यकाल के लिए दूसरी बार पुनः निर्वाचित किया गया है। ट्यूनीसिया के स्वतंत्र उच्च चुनाव प्राधिकरण ने चुनाव परिणाम की घोषणा की, जिसमें राष्ट्रपति सैयद को 90.7% वोट मिले। राष्ट्रपति चुनाव में 28.8% मतदान हुआ, जो बहुत कम था। 2011 की जैस्मिन क्रांति के बाद से यह सबसे कम मतदान था, जिसने तानाशाह जीन अल अबीदीन बेन अली की सरकार को उखाड़ फेंका और लोकतंत्र की शुरुआत की। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ती हूँ, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, अगस्त 2023 में चंद्रयान 3 की सफलता के बाद भारत के राष्ट्रीय अंतरिक्ष आयोग के एक नए चंद्र मिशन को मंजूरी दी है, जिसे लूनर पोलर एक्सप्लोरेशन मिशन कहा जाता है। यह मिशन भारत की अंतरिक्ष एजेंसी इसरो द्वारा के बीच एक साझेदारी है और यह चंद्रमा के संसाधनों, विशेष रूप से चंद्र दक्षिणी ध्रुव पर पानी की खोज पर ध्यान केंद्रित करेगा। After the success of Chandrayaan 3 in August 2023, India's National Space Commission has approved a new lunar mission called the Lunar Polar Exploration Mission. This mission is a partnership between India Space Agency ISRO and, and it will focus on exploring the moon's resources, specifically water at the lunar south pole. First option है Japan space agency JAXA, second option है स्पेस एक्स, थर्ड ऑप्शन है USA space agency NASA, fourth option है France space agency C N E C E S. बताइएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा option number A, Japan space agency JAXA. चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। अगस्त 2023 में चंद्रयान 3 की सफलता के बाद भारत के राष्ट्रीय अंतरिक्ष आयोग ने एक नए चंद्र मिशन को मंजूरी दी है, जिसे चंद्र ध्रुवीय अन्वेषण मिशन कहा जाता है। यह मिशन भारत की अंतरिक्ष एजेंसी इसरो और जापान की अंतरिक्ष एजेंसी जाक्सा के बीच साझेदारी है और यह चंद्रमा के संसाधनों, विशेष रूप से चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर पानी की खोज पर ध्यान केंद्रित करेगा। चंद्रमा के सटीक दक्षिणी सिरे 90 डिग्री अक्षांश पर उतरने के लिए तैयार सहयोगात्मक चंद्र अभियान का ध्यान चंद्रमा पर जल और अन्य मूल्यवान संसाधनों की खोज पर केंद्रित है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना सहित सरकार की सभी योजनाओं के तहत फोर्टिफाइड चावल की सार्वभौमिक आपूर्ति को कब तक जारी रखने की मंजूरी दे दी है? The Union Cabinet chaired by PM Narendra Modi has approved the continuation of the universal supply of fortified rice under all schemes of the government including Pradhan Mantri Garib Kalyan Anna Yojana up to. First option है मार्च 2026, सेकेंड ऑप्शन है दिसंबर 2026, थर्ड ऑप्शन है अप्रैल 2027, फोर्थ ऑप्शन है दिसंबर 2028।
जल्दी से बताइएगा दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा ऑप्शन नंबर डी, दिसंबर 2028। चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। कैबिनेट ने कल्याणकारी योजना के तहत दिसंबर 2028 तक सत्रह हजार बयासी करोड़ रुपए की लागत से फोर्टिफाइड चावल की आपूर्ति को मंजूरी दी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना और अन्य कल्याणकारी योजनाओं सहित सरकार की सभी योजनाओं के तहत फोर्टिफाइड चावल की सार्वभौमिक आपूर्ति को वर्तमान स्वरूप से जुलाई 2024 से दिसंबर 2028 तक जारी रखने की मंजूरी दे दी है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, किस आईआईटी ने स्तन कैंसर का शीघ्र पता लगाने के लिए एक नया उपकरण पेश किया है, जिसे विशेष रूप से ग्रामीण और दूर दराज के क्षेत्रों में महिलाओं की मदद के लिए डिजाइन किया गया है? Which IIT has introduced a new device for the early detection of breast cancer specifically designed to help women in rural and remote areas? First option है आईआईटी गुवाहाटी, सेकेंड ऑप्शन है आईआईटी दिल्ली, थर्ड ऑप्शन है आईआईटी इंदौर, फोर्थ ऑप्शन है आईआईटी भुवनेश्वर। बताइएगा दोस्तों, किस आईआईटी ने स्तन कैंसर का शीघ्र पता लगाने के लिए एक नया उपकरण पेश किया है, जिसे विशेष रूप से ग्रामीण और दूरदराज के क्षेत्रों में महिलाओं की मदद के लिए डिजाइन किया गया है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, वह है हमारा ऑप्शन नंबर सी, आईआईटी इंदौर ने। चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। आईआईटी इंदौर ने स्तन कैंसर का शीघ्र पता लगाने के लिए एक नया उपकरण पेश किया है, जिसे विशेष रूप से ग्रामीण और दूरदराज के क्षेत्रों की महिलाओं की मदद के लिए डिजाइन किया गया है। प्रोफेसर श्रीवत्सन वासुदेवन द्वारा निर्मित यह उपकरण कैंसर जांच को अधिक किफ़ायती और सुलभ बनाने की दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम है। यह device photo acoustic spectral response तकनीकी का उपयोग करती है, जो ऊतक में असामान्य परिवर्तनों का पता लगाने के लिए प्रकाश और ध्वनि को जोड़ती है। इससे कैंसर की शुरुआती अवस्था में पहचान करने में मदद मिलती है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और आज का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं।
आज का लास्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, ओपन एरा के सबसे महान पुरुष टेनिस खिलाड़ियों में से एक राफेल नडाल ने पेशेवर टेनिस से संन्यास की घोषणा की है। वह किस देश से हैं? Rafael Nadal one of the greatest man tennis player in the open area has announced his retirement from professional tennis. He is from which country? First option है सर्बिया, सेकंड ऑप्शन है फ्रांस, थर्ड ऑप्शन है स्पेन, फोर्थ ऑप्शन है बेल्जियम। जल्दी से बताइएगा दोस्तों, ओपन एरा के सबसे महान पुरुष टेनिस खिलाड़ियों में से एक राफेल नडाल ने पेशेवर टेनिस से संन्यास की घोषणा की है, वह किस देश से हैं? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वह है हमारा ऑप्शन नंबर सी, स्पेन देश से हैं। चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। ओपन युग के सबसे महान पुरुष टेनिस खिलाड़ियों में से एक राफेल नडाल स्पेन ने पेशेवर टेनिस से संन्यास की घोषणा की है। स्पेन में आगामी डेविस कप फाइनल एक पेशेवर खिलाड़ी के रूप में उनका आखिरी टूर्नामेंट होगा। 2024 डेविस कप फाइनल 19 से 24 नवंबर 2024 तक स्पेन के मैलागा में होगा। राफेल नडाल उस स्पेनिश टीम का हिस्सा होंगे जो 19 नवंबर 2024 को क्वार्टर फाइनल में नीदरलैंड से भिड़ेगी। ठीक है दोस्तों, आई होप आज के सभी क्वेश्चन आप लोगों को बहुत अच्छे लगे होंगे फ्रेंड्स। सभी क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट के नोट्स भी आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आए होंगे। एग्जाम के नज़रिए से दोस्तों क्लास बहुत हेल्पफुल रही होगी आप लोगों के लिए। अगर आपको क्लास अच्छी लगी हो और सारे फैक्टों को आप लोगों ने अच्छे से समझा हो तो प्लीज़ इस क्लास को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और आपके अपने चैनल mansistudychannel को सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू सो मच दोस्तों।